Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा HTML में textarea का जो वैल्यू है उसे हम कैसे javascript में गेट करते हैं। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने एक JS class नाम का फोल्डर है, इसके अंदर आज का मैं फ़ाइल बनाऊंगा जिसके ऊपर मैं काम करने वाला हूँ। तो CMD के थ्रू बनाते हैं। पहले वीडियो में मैंने बता ही दिया आप लोगों को कि कैसे HTML file बनाते हैं। तो यहाँ पे आके CMD लिखेंगे तो इसी लोकेशन पे हमारा ये CMD खोल कर दे देगा। ठीक है, देख सकते हैं डेस्कटॉप में ये JS class है, तो यूज़र अली डेस्कटॉप और JS class इस फोल्डर में हम आ गए। अब यहाँ पे हमें सिंपल लिखना है कॉपी कॉन फाइल का नेम दे देना है। तो हम क्या करने वाले हैं, textarea का वैल्यू हम गेट करेंगे, तो textarea dot H T M L और इसे करेंगे एंटर। ओके, एंटर करने के बाद हम यहाँ पे कंट्रोल जेड प्रेस करेंगे और एंटर करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे textarea नाम का हमारा HTML file बन गया है। अब हमारा कमांड प्रॉम्प्ट का कोई ज़रूरत नहीं है, इसे हम बंद करते हैं। अब इस पे आते हैं हम और राइट क्लिक करके इसे हम ओपन विथ कोड एडिटर करते हैं। ठीक है, यानी कि Visual Studio code. तो Visual Studio code में आसान है कोडिंग करना और बहुत सारी चीज़ें हैं उसमें जो आसान बना देता है हमें कोडिंग करने में। तो इसे करते हैं Visual Studio code के थ्रू इसे ओपन करते हैं। तो अभी देख सकते हैं textarea dot H T M L ये हमारा बिल्कुल ब्लैंक फाइल है, कुछ भी नहीं है इसके अंदर। तो अब मैं इसके अंदर लिखना शुरू करता हूँ। तो मैं इसे थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। अब यहाँ पे कोड लिखना शुरू करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे डॉक टाइप हम देते हैं HTML। यहाँ पे एक HTML का टैग खोलते हैं, इसके अंदर हम एक बनाते हैं हेड टैग। बहुत ही बेसिक सा स्ट्रक्चर मैं बना रहा हूँ इसमें। हेड टैग हो गया। अब इसके अंदर एक मैं बनाता हूँ बॉडी टैग। ठीक है, अगर आपको HTML का बेसिक स्ट्रक्चर नहीं पता है तो आप हमारे दूसरे चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लें। चैनल का नाम है multiCoding, नीचे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है। वहाँ पे मैं स्टेप बाय स्टेप सभी जितने भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है उसका मैं ट्यूटोरियल लाने वाला हूँ, वो भी हिंदी में। तो अभी तक उस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर लें। वहाँ पे step by step one by one मैं बताऊँगा सबको। तो आगे यहाँ पे हम बॉडी टैग में, अब यहाँ पे हेड टैग में आके हम एक टाइटल दे देते हैं। टाइटल, टाइटल में हम लिख देते हैं how to get value of text area in JavaScript. ठीक है, ये टाइटल कहाँ पे आएगा हमारा, मैं अगर इसे यहाँ पे रन करके दिखाऊँ आपको, डबल क्लिक करके रन किया मैंने इसे, तो देख सकते हैं ये कहाँ पे आया हमारा, ये आया, ये देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ये how to get value of textarea, बीच में हमने कुछ भी नहीं लिखा है। यहाँ पे अगर मैं इसे दिखाऊं आपको, यहाँ पे बीच में बॉडी टैग में जो भी हम लिखते हैं वो हमारा वेब पेज पे विजिबल होता है, ठीक है। दूसरा चीज़ हमें यहाँ पे दिखाई नहीं देता। तो इसे हम एक बार और करते हैं कॉपी और इसे हम एच वन टैग में यहाँ पे लिख देते हैं, हेडिंग टैग में, ठीक है। टाइटल अलग है, हेडिंग अलग है। अब जब मैं इसे करता हूँ यहाँ पर रिफ़्रेश, तो हमें यहाँ पे जाके दिखाई देगा वो, देख सकते हैं टाइटल अलग चीज़ है और वो अलग चीज़ है। ओके, तो चलिए आगे कोड करते हैं। एक यहाँ पे मैं बी आर टैग देता हूँ जिससे कि हम नेक्स्ट लाइन में आ जाएं, और नेक्स्ट लाइन में तो आ जाएं। यहाँ पे मैं एक एच आर देता हूँ। एच आर से क्या होता है, हॉरिजॉन्टल लाइन आता है हमारा। मैं दिखा देता हूँ रिफ्रेश करके, देख सकते हैं ये हॉरिजॉन्टल लाइन, ठीक है। आप चाहते हैं इसे अगर बीच में लाना तो बीच में भी ले, ले तो बीच में भी ला सकते हैं इसे। दोनों साइड में आपको बस सेंटर लिखना पड़ेगा। एंड में जाएंगे, देख सकते हैं सेंटर यहीं पे आ गया। तो यहाँ से सेंटर को इसे कट करेंगे और लास्ट में पेस्ट कर देंगे। सेव किया मैंने, रिफ़्रेश करता हूँ, देख सकते हैं हमारा ये सेंटर में आ गया, ठीक है। अब यहाँ से हम टेक्स्ट एरिया लेते हैं कि यहाँ पे आके टेक्स्ट एरिया लेने के लिए क्या है, टेक्स्ट एरिया सिंपल लिखना होता है और इसे हम बंद कर देंगे। ओके, और इसके अंदर हम कुछ भी लिखेंगे तो वो वहाँ पे दिखाई नहीं देगा। हम अगर इसके अंदर वैल्यू लिखेंगे और उसके बाद लिखेंगे तो ये आगे की बात है, मैं बताऊंगा। यहाँ पे सिंपल मैं इसे कंट्रोल एस करके सेव करता हूँ और मैं इसे करता हूँ रिफ़्रेश। तो देख सकते हैं यहाँ पे टेक्स्ट एरिया आ गया हमारा और ये रिसाइजेबल है, रिसाइज करके हम इसमें कुछ भी लिख सकते हैं। देख सकते हैं अगर मैं इसकी वैल्यू ये कॉपी करूँ और यहाँ पे पेस्ट करता जाऊँ तो देख सकते हैं यहाँ पे हम लिख सकते हैं। तो ये लिखा हुआ चीज़ जो भी है हम यूज़र से इनपुट लेते हैं। अब इस इनपुट को हम कैसे गेट करेंगे javascript में, जिससे हम किसी भी डेटाबेस में या कहीं भी और इसे यूज़ कर सकते हैं इस वैल्यू को, तो कैसे करेंगे देखते हैं। ओके, तो इसे करने के लिए टेक्स्ट एरिया तो हमने दे दिया। अब मैं इसे हाइट और विड्थ दे देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे स्टाइल लिखता हूँ। स्टाइल लिखने के बाद यहाँ पे देते हैं हम height, H E I G H T, height. Height कितना होना चाहिए, हाइट हम दे देते हैं इसे 300 पिक्सल। विड्थ दे देते हैं, विड्थ क्या दे दें, विड्थ इसे कर देते हैं 600, 600 पिक्सल। देख सकते हैं कंट्रोल एस करके सेव करते हैं। मैं साथ ही साथ दिखाता भी जाता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ये आ गया। और भी रिसाइज भी कर सकते हैं इसे, लेकिन जो बाय डिफ़ॉल्ट साइज आएगा इतना आएगा। तो अभी देख सकते हैं ये हमारा बीच में है, ये हमारा साइड में आ रहा है। तो इसे कैसे कर सकते हैं बीच में, बस इसके आजू बाजू भी हम सेंटर लगा देंगे।
Centre tag, centre, centre के साथ ऑटोमेटिक क्लोज हो गया ये। कोड एडिटर ये जो हम यूज़ कर रहे हैं Visual Studio code, इसका यही फ़ायदा है कि हम एक टैग लिखेंगे और ऑटोमेटिक उसे क्लोज़ करके दे देता है हमें। फिर से इसे रिफ़्रेश करते हैं, देख सकते हैं ये हमारा बीच में आ गया। ठीक है, अब यहाँ पे एक बटन देते हैं जिससे हम फिर इसकी वैल्यू को गेट करेंगे। तो बटन देने के लिए क्या है, यहाँ पे सिंपल एक बी आर देते हैं और यहाँ पे एक बटन लगाते हैं। बटन, बटन में क्या लिखते हैं, सबमिट। ओके, रिफ्रेश किया, देख सकते हैं बटन हमारा यहाँ पे आ रहा है। तो बटन को भी हम यहाँ से ले लेते हैं सेंटर में। तो इसे बी आर को अभी बंद करते हैं और यहाँ पे सेंटर यहाँ पे क्लोज कर देते हैं इसे। तो अब देखिएगा क्या होगा, तो ये यहाँ पे आ रहा है, तो कोई बात नहीं, हम इसे एक बी आर देते हैं। अब सेव करते हैं इसे, देख सकते हैं यहाँ पे हमारा बटन आ गया और इसमें वैल्यू हम जो भी ऐड करेंगे ये हमारा टाइटल है। ठीक है, कितना साफ़ सुथरा हमारा बन रहा है ये देख सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो गया, मैं इसे विड्थ थोड़ी सी कम करता हूँ, इसकी width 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 four hundred करते हैं, ये रहा। ठीक है, तो इसकी हाइट भी थोड़ी सी कम करते हैं जिससे कि हम इसकी वैल्यू को ले सके। इसे हम करते हैं 150। अब ठीक है, यहाँ पे मैं इसकी वैल्यू को दिखाना चाहूँगा तो यहाँ से हम देख सकते हैं इसे। ठीक है, तो अब क्या करते हैं, पहले एक डिस्प्ले वाला टैग बना लेते हैं। यहाँ पे डिस्प्ले के लिए क्या है, यहाँ पे बी आर, बी आर और एक एच आर भी दे देते हैं। ओके, और यहाँ पे एक मैं दे देता हूँ एच वन और यहाँ लिख देते हैं result, result will be display here. Refresh करते हैं और दिखाते हैं, देख सकते हैं result will be display here. तो ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो रहा है, मैं इसे करता हूँ छोटा। छोटा करने के लिए क्या है, यहाँ पे सिंपल आपको लिख देना है थोड़ा सा बढ़ा के एच फोर कर देते हैं हम इसे। रिफ्रेश करते हैं, एच फोर आ गया। ये हमारा साइड में आ रहा है तो इसे हम करते हैं सेंटर में। एक सेंटर हम लगा सकते हैं ऊपर से नीचे तक, उसमें ही काम चल जाएगा हमारा, या तो फिर आप सेपरेट सेपरेट भी लगा सकते हैं। ठीक है, multiCoding चैनल में मैं सारा चीज़ एक्सप्लेन करके बताऊंगा। अगर ये कोड आपको ज़रा फास्ट लग रहा होगा और थोड़ा सा समझ नहीं आ रहा होगा तो कोई बात नहीं, वहाँ पे जाके आप मुझे सब्सक्राइब कर ले, वो मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा वहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे मैं एक पी टैग बना देता हूँ। पी टैग क्या है, पी टैग यहाँ पे पी टैग, इसकी मैं आईडी दे देता हूँ, ID equal to result. Okay, अब ये हमारा काम हो गया फाइनल।
फाइनल हो गया। अब हम यहाँ पे बनाएंगे मेन चीज़ javascript अपना। स्क्रिप्ट कहीं भी हम बना सकते हैं, ठीक है। अब क्या करना है हमें, textarea. Textarea में अभी हमने कोई आईडी नहीं दिया इसे, तो हमें इसे आईडी देना पड़ेगा। ID is equal to input, input value या इनपुट डेटा कर देते हैं। ओके, इनपुट डेटा। अब इससे हम इसे करेंगे कैच यहाँ पे, ठीक है। तो कैच कैसे करेंगे, एक वेरिएबल लेते हैं, यहाँ पे करते हैं डेटा और इक्वल में क्या दे दें इसमें, document dot get element by ID. ये पहले बता चुका हूँ मैं आप लोगों को। ओके, यहाँ पे लेते हैं document dot get element by ID. यहाँ पे आईडी का नाम दे देंगे। आईडी क्या है हमारा, इनपुट डेटा, ठीक है, इनपुट डेटा आ गया। तो उससे पहले मैं एक फंक्शन बना लेता हूँ। यहाँ पे फंक्शन के अंदर मैं इसे देता हूँ फंक्शन, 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 इसे कर देता हूँ गेट डेटा, ठीक है। गेट डेटा यहाँ पे दे दिया, इसे हम यहाँ पे बंद कर देते हैं। तो ये हमारा इसके अंदर आ गया। अच्छा, स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट हमने गलत लिख दिया है, अब सही है स्क्रिप्ट। ओके, स्क्रिप्ट, वही मैं सोच रहा था इसका कलर ऐसा क्यों दिखाई दे रहा था। स्क्रिप्ट हमने गलत लिख दिया था स्पेलिंग, आपको सही ध्यान रखना है। तो देख सकते हैं textarea हमारा textarea है, तो इसका हम इसके जो इनर HTML को कैसे गेट करेंगे, यानी उसके अंदर जो लिखा हुआ है उसे हम वैल्यू से गेट करेंगे। ओके, तो इसके अंदर जो भी सारा वैल्यू है वो हमारा डेटा के अंदर आ जाएगा, डेटा के अंदर आ जाएगा। अब क्या करना है हमें, वेर डिस्प्ले लेना है। डिस्प्ले के अंदर हमें क्या करना है, डिस्प्ले के अंदर सिंपल सा हमें ये जो पी टैग हमने दिया है रिजल्ट वाला, इसकी आईडी हमें कर लेना है और इसे गेट करना है। तो पी टैग कैसे लेते हैं, document, document dot get element by ID, document dot get element by ID. ID क्या है हमारा, आईडी हमारा है रिजल्ट, ठीक है। देख सकते हैं पी टैग में हमने दिया है रिजल्ट, तो यहाँ पे रिजल्ट। अब यहाँ पे क्या है, इसे वैल्यू से हम गेट नहीं करेंगे, इसे हम इनर HTML से लेते हैं, इनर HTML। तो हमें ऐसे इसे डिस्प्ले में लेने की ज़रूरत नहीं है वेरिएबल, हम सिंपल इसे जो है इनर HTML में क्या सेव कर देंगे, इनर HTML में डेटा को प्रोवाइड कर देंगे, सिंपल। देख सकते हैं बहुत ही आसानी से हमने कर लिया। अब क्या है, गेट डेटा को हम कॉल कर लेंगे कहाँ से, गेट डेटा को हम बटन से कॉल करेंगे। यहाँ पे हम फंक्शन करते हैं ऑन क्लिक, On click equal to get data. ठीक है, फंक्शन को कॉल करने के लिए हमें ब्रैकेट देना ज़रूरी होता है। फंक्शन का नाम लिखेंगे और यहाँ पे ब्रैकेट। अब जब भी इस बटन पे कोई भी क्लिक करेगा यहाँ पे हमारा डेटा नीचे यहाँ पे शो होने लगेगा। तो मैं इसे करता हूँ कंट्रोल एस करके सेव। अब चलते हैं ब्राउज़र में, इसे करते हैं रिफ़्रेश। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ दिस इज़ multi coding. अब मैं करता हूँ सबमिट, देख सकते हैं मल्टी कोडिंग यहाँ पे आ गया हमारा। ठीक है, अब जितना मर्जी उतना आप यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे पेस्ट कर दिया मैंने बहुत सारा। अब मैं करता हूँ सबमिट, तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा वैल्यू आ रहा है। ठीक है, तो देख सकते हैं बहुत ही आसानी से हमने textarea का जो भी वैल्यू इसके अंदर जो भी हमारा डेटा होता है उसे हम कैसे गेट करेंगे, तो ये हमने देख लिया। ओके, तो अब क्या है हमारा कि इस यहाँ से हम डेटा लेते हैं, उसके बाद हम इसे इस डेटा को मैनिपुलेट कर सकते हैं कहीं भी डेटाबेस में या कहीं भी किसी तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा। और हाँ, अगर ये कोड आपको चाहिए तो कोड के लिए आप हमारे Website पे जा सकते हैं। मैं दिखा देता हूँ आपको कैसे कोड को डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे गूगल पे आना है, आपको लिखना है multicare technical. Multicare technical आप लिखेंगे, फर्स्ट वाला पेज आ जाना है आपको और यहीं पे आपको दिख जाएगा। ठीक है, यहीं पे दिख जाएगा how to get value from textarea. अभी यहाँ पे ये दूसरा है तो इसमें बता देता हूँ कि कैसे वहाँ से आपको डाउनलोड करना होगा। बस ऐसा ही पोस्ट आपको मिल जाएगा, ऐसा यहाँ पे डाउनलोड का बटन आ जाएगा। बस सिंपल आपको डाउनलोड करना है। यहाँ पे देख सकते हैं HTML file आपको डाउनलोड होगा। इस पर आप क्लिक करेंगे तो वही चीज़ दिखाई देगा। ये पहला क्लास में मैंने बताया था आपको। अगर ये भी आपको देखना है तो सिंपल ऐसा ही आपको दिख जाएगा वहाँ पे। ठीक है, तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.